Hello friends, welcome back to our new video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्रांस के बारे में। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बता दी थी, ठीक है, जो कैसे ब्रिटिशर्स राइज किए थे, कैसे जगह जगह ब्रिटिशर्स ने अपनी फैक्ट्रीज कंपनी सेटअप करी थी, कैसे उन्होंने फ्री ट्रेडिंग करी, कैसे उन्होंने किलाबंदी करी, फोर्टिफिकेशन किया, वो हर एक चीज़ मैंने आपको लास्ट वीडियो में बता दी थी। और गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है या फिर एक बात करनी थी आपसे, वो ये कि जो भी Modern History की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, जो भी NDA, CDS, CAPF या IAS कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जीएस की प्रिपरेशन करनी है, तो वो आप स्टार्टिंग से पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप फर्स्ट वीडियो से देखिएगा, आपको चीज़ें तभी क्लियर होंगी। इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं रैंडमली तो आपको समझ में नहीं आएगा कुछ भी, ठीक है। दूसरा, जो भी Polity या Geography की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो स्टार्टिंग से प्लेलिस्ट अवेलेबल है, सारे वीडियोस चेकआउट कर लीजिएगा। अब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने हर एक चीज़ के बारे में बात करी है, जैसे मैंने पुर्तगालियों के बारे में आपको बताया कैसे वो आए और उनका अंत हुआ, डच के बारे में बताया, ब्रिटिशर्स के बारे में बताया, ठीक है, डेनमार्क के बारे में बताया। अब ये लास्ट हम इसमें बात करने वाले हैं फ्रांस के बारे में, क्योंकि फ्रांस के बारे में हम बात तो करेंगे कि कैसे फ्रांस आए और कैसे, और इसी फ्रांस जब जब फ्रांस आए इंडिया में, ठीक है, तो इसी के साथ First Carnatic War भी हुआ। अब First Carnatic War क्या हुआ, उसके पीछे की क्या स्टोरी है, पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं। तो फ्रा, फ्रांस फ्रांस ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी वो इंडिया में आई थी 1664 में, ठीक है। फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी जो इंडिया में आई थी वो आई थी 1664 में। और First Carnatic War किसके बीच हुआ था? France V/s BritishersFirst के बीच में हुआ था। और इसका जो First Carnatic War होने का जो टाइम पीरियड था वो 1746 से लेके 1748 है। अब दोनों के बारे में हम बात करेंगे कि फ्रांस और First Carnatic War. चलिए आगे चलते हैं। मैंने आपको जैसे बताया था कि फैक्ट्रीज और कंपनीज का डिफरेंस मैंने आपको बताया था कि क्या डिफरेंस होता है। फैक्ट्रीज एंड कंपनीज दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, ठीक है। फैक्ट्रीज एक रूम लेके कोई भी आती है कंपनी, मतलब सॉरी कोई भी आ, कोई भी एम्पायर या फिर कोई भी जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी से कोई भी बंदा आया और उसने अपना ट्रेडिंग वगैरह करी और एक फैक्ट्री सेटअप कर ली, बट एक कंपनी रजिस्टर्ड होती है। सब चीज़ें मैंने आपको बहुत क्लियर कर दी हैं, एक वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ फैक्ट्रीज वर्सेस कंपनीज के बारे में, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, मैंने आपको बताया फैक्ट्रीज एंड कंपनीज के बीच का डिफरेंस। तो अब आप यहाँ पर देखो कि east first French East India company जो सेटअप हुई थी इंडिया में वो हुई थी 1664 में, और फर्स्ट फ्रेंच फैक्ट्री जो सेटअप हुई थी सूरत में हुई थी और 1668 में। फ्रेंच ने सबसे पहली कंपनी जो सेटअप करी 1664 में, उसके बाद फर्स्ट फैक्ट्री सेटअप करी 1668 में, कहाँ पर? सूरत में। और सेकंड फैक्ट्री उन्होंने सेटअप करी मछली मसूलीपट्टनम में, कहाँ? 1669 में, ठीक है।
सेम लाइक ब्रिटिशर्स। अब आपने, आपको मैंने ये भी बताया था ब्रिटिशर्स ने भी अपनी सबसे पहली फैक्ट्री कहाँ सेटअप करी थी, 1611 में, कहाँ, मसूलीपट्टनम में। और सेकंड फैक्ट्री उन्होंने सूरत में सेटअप करी थी 1613 में। और सेम ब्रिटिशर्स, सेम फ्रांस ने भी वही काम किया। फ्रांस वाले भी क्या कर रहे थे, ब्रिटिशर्स को कॉपी कर रहे थे सेम, ठीक है, सेम चीज़ों को लेके फॉलो कर रहे थे ब्रिटिशर्स को, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने भी सेम अपनी फैक्ट्री सेटअप करी जहाँ पर, वहाँ पर भी फ्रांस ने भी अपनी फैक्ट्री सेटअप करी, ठीक है। तो French followed, France followed Britishers because only they are competitor, ठीक है, क्योंकि उनको पता था ब्रिटिशर्स ही, जो ब्रिटेन है, ब्रिटिशर्स है, ये कॉम्पिटिटर है उनके, और वो उनको फॉलो कर रहे थे। थर्ड फैक्ट्री फ्रांस ने कहाँ खोली, पौंडीचेरी में, और उस फैक्ट्री को उन्होंने अपना एज ए हेडक्वार्टर बना दिया। सेम लाइक ब्रिटिश प्रेसिडेंसी, जैसे ब्रिटिशर्स की प्रेसिडेंसी थी मद्रास, बॉम्बे एंड बंगाल, सेम उन्होंने भी वही क्या किया, उन्होंने पौंडीचेरी में अपनी एक थर्ड फैक्ट्री खोली और उसको उन्होंने हेडक्वार्टर बना दिया उस फैक्ट्री को, ठीक है। ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब आप इस मैप में अगर आप देखते हो तो मैंने आपको क्या क्या चीज़ें बताई। बंगाल में ब्रिटिशर्स फ्री ट्रेड कर रहे थे, ठीक है, ब्रिटिशर्स बंगाल में फ्री ट्रेड कर रहे थे, 1748 की बात है। 1748 में जो क्या बोलते हैं, हैदराबाद के जो राजा थे निज़ाम, उनकी डेथ हुई, ठीक है। यहाँ दिल्ली में बैठे थे मोहम्मद शाह, इनकी भी डेथ हुई थी, ठीक है। इधर ब्रिटिश और फ्रांस पौंडीचेरी में, ठीक है, और इधर ये कार्नेटिक रीजन, ये चीज़ें आपको पता है। तो जब निज़ाम मुल्क की जो निज़ाम उल मुल्क थे, जो हैदराबाद के राजा थे, 1748 में उनकी डेथ हो गई, ठीक है। तो उसके बाद क्या सोचा ब्रिटिशर्स और फ्रांस ने, दोनों ने सोचा जब निज़ाम की डेथ हो गई तो क्यों ना हैदराबाद पर कब्जा किया जाए। दोनों लोग हैदराबाद को कैप्चर करने की सोचने लग गए, ठीक है। तो अब बात आती है 1741 की। वहाँ पर एक नया फ्रांस गवर्नर आया इंडिया में, और देखो गवर्नर कौन होते थे फैक्ट्रीज में, मतलब वो गवर्नर क्या करते थे, उस कंपनी, इस जो कंपनी होती थी उसकी सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करते थे। तो 1741 में, 1748 में निज़ाम की डेथ हो गई, ठीक है। लेकिन इसके पहले, इसके पहले की कुछ कहानी ये थी कि 1741 में एक गवर्नर आए थे इंडिया में, ठीक है, उनका नाम था लॉर्ड डुप्लेक्स, जो फ्रांस के गवर्नर थे लॉर्ड डुप्लेक्स, और ब्रिटिशर्स के जो गवर्नर थे वो थे रॉबर्ट, रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। अब डुप्लेक्स और रॉबर्ट क्लाइव, लॉर्ड डुप्लेक्स और रॉबर्ट क्लाइव, क्या हुआ, दोनों लोग इंडिया पर कब्जा करने लगे धीरे धीरे, हैदराबाद पर भी कब्जा करने लग गए। लेकिन दोनों की जो स्ट्रैटेजी थी कब्जा करने की वो यही थी। ये अगर आप देखो यहाँ पर, ये इस तरह से इंडिया था, यहाँ पर ये हैदराबाद, इधर कार्नेटिक रीजन था। तो डुप्लेक्स भी सेम ये सोच रहे थे कि हम धीरे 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 पूरे इंडिया पर कब्जा करेंगे इस तरह से, और ब्रिटिशर्स भी यही काम कर रहे थे, वो भी ऐसे धीरे धीरे कब्जा कर रहे थे। तो ब्रिटिशर्स और फ्रांस की दोनों की स्ट्रेटेजी सेम थी। Both governors thoughts are same and it means somewhere war will happen. जब दोनों की स्ट्रेटजी सेम है तो अगर आपको पता है कहीं ना कहीं जब दोनों लोग सेम चीज़ें सोच रहे हैं, सेम काम कर रहे हैं, सेम दोनों का प्लान ये है कि हैदराबाद, कार्नेटिक या इंडिया पर रूल मुझे करना है, कब्जा करना है, हैदराबाद पे कब्जा करना है, इंडिया पर रूल करना है, तो जब दोनों लोग सेम काम कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं जी, जीतना तो किसी एक को ही है। तो जब जीतना किसी एक को ही है तो कहीं ना कहीं उनके बीच आपस में फाइट होगी, वॉर होगा।
ठीक है। और आपको पता है हैदराबाद के नीचे एक कार्नेटिक जगह थी, कार्नेटिक रीजन, ठीक है। तो वहां पर ये वो एक जगह थी जहां पर इनका कार्नेटिक वॉर स्टार्ट हुआ। थ्री टाइम्स कार्नेटिक वॉर हुआ, लेकिन हम First Carnatic War की बात कर रहे हैं कि वहां पर जो कार्नेटिक वॉर हुआ तीन बार लड़ाइयां हुई, ठीक है, तीन बार लड़ाइयां हुई। अब जैसे आप यहां पर ये देखो, ये ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर्स ने पुर्तगालियों के साथ लड़ाई की, उसका बैट, नाम था बैटल ऑफ स्वैली जो कि 1612 में था। उसके बाद डच के साथ लड़ाई हुई चिंसूरा बैटल ऑफ बदादरा, ठीक है। उसके बाद फ्रांस के साथ इनकी फाइट हुई कार्नेटिक वॉर। उसके बाद इंडियन किंग्स के जो राजा थे, इंडिया के राजा महाराजा थे, उनके साथ हुई battle of Plassey, battle of Buxar, Anglo Maratha war, Anglo Mysore war, revolt of 1857। तो ब्रिटिशर्स ने हर किसी के साथ फाइट करी, हर किसी के साथ वॉर क्रिएट किए और वो ब्रिटिशर्स जीत गए, ठीक है। तो अब उनकी जो लड़ाइयाँ चल रही हैं वो किसके साथ चल रही हैं, फ्रांस के साथ। तो मैंने आपको बताया कि हैदराबाद हो गया या फिर इंडिया पर रूल करने के लिए दोनों की स्ट्रेटजी सेम थी। तो जब दोनों की स्ट्रेटजी सेम थी तो कहीं ना कहीं वॉर हुए, वॉर हुए मतलब कार्नेटिक वॉर हुआ। कार्नेटिक रीजन में हैदराबाद के नीचे कार्नेटिक जगह थी जहां पर कार्ने उस जगह पर मर, फ्रांस और ब्रिटिशर्स की फाइट हुई, ठीक है। तो जब First Carnatic War कब हुआ, First Carnatic War 1746 लेकर 1748 टाइम पीरियड था, ठीक है, जहां पर किसके बीच लड़ाइयां हुई, बिटवीन फ्रांस एंड ब्रिटिशर्स के बीच, ठीक है। अब क्या हुआ, उस कार्नेटिक रीजन पर जब जहां पर लड़ाइयां हुई, जहां पर वो वॉर हुए, कार्नेटिक वॉर हुए कि भाई मैं इंडिया पर रूल करूंगा, मैं ये करूंगा, मैं हैदराबाद के निज़ाम की डेथ हुई मैं वहां पर कब्जा करूंगा, दोनों की सेम स्ट्रेटेजीज रही। तो जब उनमें आपस में लड़ाइयाँ हुई तो वो कहाँ पर हुई, कार्नेटिक रीजन में। कार्नेटिक रीजन के राजा यानी जो कार्नेटिक जगह थी वहाँ के राजा कौन थे, उनका नाम था अनवर उद्दीन, ठीक है। तो जो वहाँ के नवाब थे कार्नेटिक के, उनका नाम था अनवर उद्दीन, और ये बात 1746 के आसपास की है, ठीक है। और कार्नेटिक की जो कैपिटल थी उसका नाम था आरकोट, ठीक है। अब क्या हुआ, इस वॉर के पीछे की कहानी क्या थी, बैकग्राउंड क्या था, क्या हुआ, both France and Britishers wanted to capture India, ये चीज़ आपको पता है। और इन दोनों के, ये दोनों ही कैप्चर करना चाहते थे और दोनों ही, एक सेकेंड गाइस, एक सेकेंड, ठीक है, दोनों ही कैप्चर करना चाहते थे। और दोनों का क्या उद्देश्य था इंडिया को कैप्चर करने का, दोनों लोग अपने एम्पायर को, अपनी कंपनी को एक्सपेंड करना चाहते थे। ये चीज़ आपको पता होगी कि दोनों ही कैप्चर करना चाहते थे, दोनों ही रूल करना चाहते थे। ये था एक वॉर होने का पीछे का कारण कि दोनों अपने अपने कंपनीज को, अपनी फैक्ट्रीज को, अपने राज करने को, उसको कब्जा करने पर रूल करना चाहते थे। दोनों के मोटो सेम थे।
और these two were already enemies among themselves, और ये दोनों ना एक दूसरे के पहले से ही दुश्मन थे। और पहले जैसे मान लो कश्मीर की बात करते हैं, ठीक है, अब वहां पर इंडिया और पाकिस्तान दोनों की फाइट होती ही रहती है, ठीक है, तो ये लोग कहीं ना कहीं दोनों लोग पहले से ही एक दूसरे के दुश्मन थे। कैसे, कैसे मैं बताऊं, ठीक है, तो there was a defect in Europe, एक ऑस्ट्रिया नाम की जगह थी यूरोप में, एक ऑस्ट्रिया नाम की जगह थी यूरोप में, when the king of that dies, यानी कि जब वहां पर उस, उस ऑस्ट्रिया सिटी के, उस देश के वहां के जब राजा मर गए तो वहां पर फ्रांस और ब्रिटिशर्स दोनों ही अपने अपने बंदे को सपोर्ट करने लग गए। फ्रांस कह रहा कि मेरे पसंद का बंदा यहाँ का राजा बनेगा और ब्रिटिशर्स कह रहे मेरे पसंद का जो बंदा हम सपोर्ट करेंगे उसको हम राजा बनाएंगे, ठीक है। तो इसके बीच इनकी आपस में पहले से ही लड़ाई चल रही थी, ठीक है, तो इनकी आपस में ऑस्ट्रिया में इनकी आपस में वैसी लड़ाई चल रही थी। और फिर यहाँ पर एक रीज़न था कि यहाँ पर ये दोनों कब्जा करना चाहते थे कार्नेटिक में जो फाइट चल रही थी, ठीक है। सो इस वजह से इनका ये कार्नेटिक वॉर स्टार्ट हुआ कि दोनों ही रूल करना चाह रहे हैं और इनकी एक पहले से लड़ाई थी, और जब पहले से चीज़ें इनकी लड़ाइयाँ चल रही थी और इनकी आपस में लड़ाई शुरू हो गई कार्नेटिक वाले जो रीजन था वहाँ पर, और इसी को हम कहते हैं First Carnatic War, ठीक है। तो किस वजह से इनकी लड़ाई शुरू हुई, मैंने आपको क्या क्या रीजंस बताया कि इनकी एक ऑस्ट्रिया में, यूरोप के एक यूरोप में जो ऑस्ट्रिया नाम की जगह है वहां पर जब राजा की डेथ हुई तो इनकी आपस में वहां पर लड़ाइयाँ हुई। वहां पर लड़ाइयाँ इसलिए हुई क्योंकि दोनों अपने अपने पसंद के बंदे को सपोर्ट करना चाह रहे थे वहां के एज अ किंग, ठीक है। दूसरा यहाँ पर ये इंडिया में रूल करना चाह रहे थे, कब्जा करना चाह रहे थे, और दोनों की सेम स्ट्रेटजी थी। और इन सब चीज़ों के मतभेद से इनकी जो लड़ाई स्टार्ट हुई कार्नेटिक रीजन में, कार्नेटिक रीजन में इनकी लड़ाई स्टार्ट हुई और उसी वॉर को, उसी लड़ाई को कहा गया है Carnatic war, first Carnatic war. अब क्या हुआ, now when both and Britishers have come and are fighting over the Carnatic, जब दोनों की आपस में कार्नेटिक रीजन जो कार्नेटिक की जगह थी वहां पर उनकी लड़ाई होना स्टार्ट हो गई, तो अनवर उद्दीन, अब वहां के जो राजा थे वो शांत नहीं बैठे, वो गए भाई अनवर उद्दीन ने कहा कि एक काम करो, आप हमारी जगह पर क्यों लड़ रहे हो, आपको लड़ना है ना, आप हमारी जगह से निकल जाओ, आप कहीं और जाके लड़ो। मतलब कहते हैं ना भाई मेरा घर है, मान लो आपका घर है या मेरा घर है और मेरे घर में कोई दो लोग बाहर के आके लड़ाई करेंगे तो ऐसे थोड़ा ना मैं अपने घर में किसी को भी लड़ने दूंगा। मैंने सेम उसी तरह से अनवर उद्दीन ने भी भाई उन लोगों से कहा फ्रांस और ब्रिटिशर से कि आप दोनों को अगर लड़ना है तो आप कहीं बाहर जाकर लड़ाई करो, हमारी ज़मीन पर हमारे राज्य में आप क्यों लड़ाई कर रहे हो। तो क्या हुआ, जो गवर्नर थे फ्रांस के, कौन थे, लॉर्ड डुप्लेक्स, उन्होंने कहा उस अनवर उद्दीन से एक काम करो, हमें आप लड़ने दो, आप चुप रहो, हमें आप लड़ने दो, ठीक है। तो अनवरुद्दीन ने पूछा ठीक है अगर हम आपको लड़ने देते हैं उसके बदले में मुझे क्या फ़ायदा होगा? तो लॉर्ड डुप्लेक्स ने कहा कि एक काम करो, आप हमें लड़ने दो और आप शांति से चुपचाप बैठ जाओ, क्योंकि अनवरुद्दीन कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल राजा नहीं था, ठीक है, तो वो बेचारा कर भी क्या सकता था। लेकिन लॉर्ड डुप्लेक्स ने उसे एक लालच क्या दे दिया, उसे कह दिया कि एक काम करो आप मुझे लड़ने दो ब्रिटिशर्स के साथ, हम ब्रिटिशर्स को हरा देंगे और यहाँ से भगा देंगे, क्यों, और उसके बदले में हम आपको मद्रास दे देंगे, क्योंकि मद्रास में ब्रिटिशर्स का राज था, वहाँ उन्होंने फोर्टिफिकेशन कर रखा था, ठीक है। तो फ्रांस के जो गवर्नर थे उन्होंने कहा हमें लड़ने दो, उसके बदले में हम आपको मद्रास गिफ्ट कर देंगे। अब इस लालच में आ गया अनवरुद्दीन। अनवरुद्दीन ने कहा ठीक है। अब जो कुछ नहीं कर पाया, जो कार्नेटिक को भी नहीं संभाल पा रहा, उसके घर में दो लोग आके लड़ रहे हैं और वो ये भी सोच रहा है कि चलो ये लोग हमें एक लोग हरा के दूसरे को एक हम मुझे मद्रास गिफ्ट में मिल जाएगा। इस लालच में उसने कहा ठीक है भाई आप लड़ो, ठीक है। और जब क्या हुआ, जब डुप्लेक्स ने उसको क्या बोलते हैं, जब उनकी फाइट होने लग गई, ठीक है, ब्रिटिशर्स के साथ, जो लॉर्ड क्लाइव थे, जो ब्रिटिशर्स के गवर्नर थे, उन उनको हराने के लिए क्या किया, डुप्लेक्स ने अपने एक दोस्त को भी बुला लिया जो कि मॉरिशियस में था, उसका नाम था ले बोर्डनेस, ये ना, नाम था उस उसके लॉर्ड डुप्लेक्स के दोस्त का, इसको भी बुला लिया और इन सब लड़ाइयों में शामिल किया। और जब इन दोनों ने मिलकर उस लॉर्ड क्लाइव को हरा दिया और मद्रास छीन लिया, और मद्रास छीन लिया, उसके बाद क्या हुआ, उसको जेल में डाल दिया, लॉर्ड क्लाइव को जेल में डाल दिया। लेकिन पता नहीं कैसे क्या हुआ कि लॉर्ड क्लाइव की इतनी पावर थी कि वो जेल में बैठे बैठे उसने कांटेक्ट किया किसके, लॉर्ड डुप्लेक्स के दोस्त जो ला बोर्डनेस थे नाम था, उससे कांटेक्ट किया और कहा, उसका ब्रेन वॉश किया, एनी how उसका ब्रेन वॉश किया उसके दोस्त के खिलाफ, और वो समान भी गया। और उसके बाद क्या हुआ, ब्रिटिश के गवर्नर और उसके दोस्त ने मिलकर किसको, फ्रांस के गवर्नर को हरा दिया। तो इस तरह से जो मद्रास था वो एक दूसरे के पास आता जाता रहा, ठीक है। कभी ब्रिटिश गवर्नर ने जीत लिया फ्रांस के गवर्नर को हरा के, कभी फ्रांस के गवर्नर ने अपने दोस्त के साथ मिलकर ब्रिटिश के गवर्नर को हरा दिया, इस तरह से चीज़ें होती रही। लेकिन समहाउ जो फ्रांस के गवर्नर था उसको बहुत गुस्सा आया और उसने वापस से ब्रिटिश गवर्नर पर अटैक कर दिया और उसमें उसमें ब्रिटिशर्स को हरा दिया और फ्रांस जीत गया। और फाइनली मद्रास किसके पास आ गया, फ्रांस के पास आ गया, ठीक है। तो उसके बाद जब अनवर क्या हुआ, फ्रांस के गवर्नर के पास पहुंचे कि आपने कहा था कि हमें वॉर करने दो आपकी ज़मीन पर, हम आपको मद्रास एज ए गिफ्ट में देंगे, मतलब आपको मद्रास दिला देंगे। लेकिन भाई लॉर्ड डुप्लेक्स बहुत चालाक इंसान था, उसने भगा दिया कि भग जाए यहाँ से, तेरे को कुछ भी नहीं मिलने वाला। इस पर अनवर बहुत गुस्सा हो गया और उसने क्या किया, वॉर छेड़ दी और उस वॉर का नाम रख दिया बैटल ऑफ सेंट थोम। इस बैटल ऑफ सेंट थोम में 1746 में हुआ था और वहां पर जब अनवर और लॉर्ड डुप्लेक्स की फाइट हुई जिसमें अनवर हार गए, यानी कि उस कार्नेटिक के जो राजा थे, नवाब थे, वो हार गए फ्रांस से, ठीक है। और इस तरह से वहां जो First Carnatic War है उसका अंत हुआ।
अब मैं यहाँ पर आपको ये कह रहा हूँ, सेंट 1746 में बैटल ऑफ सेंट थॉम हो गया, जहाँ पर अनवर जो कार्नेटिक के नवाब थे वो हार गए थे फ्रांस के गवर्नर के साथ। तो 1746 में जब कहानी खत्म हो गई तो 1748 तक क्यों? क्योंकि कोई भी, देखो एक और चीज़ बता दूं, जब भी कोई वॉर होता था ना ब्रिटिश फ्रांस या किसी के भी बीच, तो एक ट्रीटी साइन होती थी, एक समझौता हुआ करता था, ठीक है। तो जब 1746 में फ्रांस ने ब्रिटिशर्स को हरा के मद्रास अपने कब्जे में ले लिया था, उसके बाद अनवर के साथ भी वॉर हो गई थी, जिसमें फ्रांस ने, फ्रांस के गवर्नर ने अनवर को भी हरा दिया था। तो इस तरह से first war, first Carnatic war जो हुआ था उसका अंत हुआ। और उसके बाद समझौते क्या क्या हुए, उसके बाद समझौते हुए, जब भी वॉर एंड होता है तो एक ट्रीटी साइन होती है, उस ट्रीटी का नाम था एक्स ले चपेल, ठीक है। ये फ्रांस की लैंग्वेज में एक्स ला चपेल, ठीक है। ये ये किसके बीच में समझौता हुआ? ब्रिटिश और फ्रांस के बीच में समझौता हुआ। और इसमें समझौता क्या हुआ? In this treaty the Carnatic war ended, Carnatic war अंत हुआ। और दूसरा क्या हुआ, मतलब कार्नेटिक वॉर का समझौता हुआ कि ठीक है अब हम जीत गए, हम दोनों की फाइट हुई, इसमें मैं जीत गया हूँ, इस तरह कार्नेटिक वॉर को अब अंत करते हैं। और first second Lord Dupleix return, और उसके बाद क्या हुआ, लॉर्ड डुप्लेक्स जो फ्रांस के गवर्नर थे उन्होंने मद्रास को ब्रिटिशर्स को वापस से सौंप दिया। और सौंपने के पीछे का कारण ये था कि कनाडा में एक जगह थी क्यूबेक, कनाडा में एक जगह थी क्यूबेक, वहां पर एक जगह थी, तो क्यूबेक वहां पर ब्रिटिशर्स ने कब्जा कर रखा था। वो जगह फ्रांस की थी लेकिन वहां पर ब्रिटिशर्स ने कब्जा कर रखा था। तो इसमें इसलिए फ्रांस के गवर्नर ब्रिटिश से कहा एक काम करो, वो कनाडा में जो क्यूबेक जगह है वो मुझे मेरी वापस कर दो और हम आपको मद्रास लौटा देते हैं, ठीक है। इस एक्सचेंज में फ्रांस के गवर्नर ने मद्रास को ब्रिटिश गवर्नर को दे दिया, ठीक है। और एक और समझौता हुआ, वो क्या था, exchange of prisoners of wars. इसका मतलब ये था एक्सचेंज ऑफ सोल्जर, जब भी कोई वॉर होती है ना तो एक दूसरे के सिपाहियों को अरेस्ट कर लिया जाता है, जेल में डाल दिया जाता है, पकड़े जाते हैं। तो जो भी एक दूसरे के पास एक दूसरे के सिपाही वगैरह थे वो वापस से मेरे सिपाही मेरे पास भेज दो और अपने सिपाही अपने पास रख लो। ये एक ट्रीटी साइन हुई, समझौता हुआ और इस तरह से First Carnatic War का अंत हुआ, ठीक है। तो ये चीज़ें आप समझ गए होंगे कि पूरी कहानी मैंने आपको क्या समझाई कि फ्रांस आए, उन्होंने अपनी कैसे फैक्ट्री सेटअप करी, ठीक है, कहाँ कहाँ उन्होंने फैक्ट्री सेटअप करी, वो चीज़ें मैंने आपको सारी बताई। उसके बाद मैंने ये भी बताया कि इनकी स्ट्रेटजीज दोनों की सेम थी, ठीक है, और सेम होने के पीछे इनके वॉर होने के इश्यूज क्रिएट हुए, ठीक है, और उन दोनों के गवर्नर्स के नाम क्या थे। यहाँ पर मैंने बताया ब्रिटिशर्स ने कौन कौन से कंपनीज के साथ कैसे कैसे फाइट करी, कौन कौन से वॉर हुए, ठीक है। उसके बाद कार्नेटिक रीजन पर उनकी लड़ाई हुई थी आपस में, और वहाँ के जो नवाब थे उन्होंने भी वॉर स्टार्ट किया था, कैसे उन नवाब को भी हराया अनवर को, ठीक है, वो सारी चीज़ें मैंने बताई और इस तरह से इनकी लड़ाइयाँ हुई। और इसी तरह से जब वहाँ पर फ्रांस जीत गया, फ्रांस जीत गया, उसके बाद फ्रांस की लड़ाई अनवर के साथ भी हुई, उसमें भी फ्रांस जीत गया, लेकिन उसके बाद इनकी एक ट्रीटी साइन हुई। ट्रीटी साइन होने के बाद क्या क्या समझौते हुए मैंने आपको वो भी बता दिए। और इफ़ अगर आपको कोई और भी डाउट हो तो आप मुझे कॉमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिवर्ट कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे, जय हिंद एंड बाय बाय।